कोरोना वायरस महामारी के बीच लग रहे एक बाद एक जटके आमादमी की जेप पर गहरा असर छोड़ रहा है रोजमर्रा में इस्तमाल की जाने वाली जरूरतों के सामान के भाव बढ़ने से आमादमी को कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है कोरोना वायरस की वज़े से पहले से ही महंगाई बढ़ी हुई है ऐसे में अब LPG गैस सिलेंडरों की कीमतों में एक बार फिर बढ़ोत्री की गई है ये बढ़ोत्री महज 15 दिन के भीतर की गई है कितनी बढ़ोत्री की गई है इस वीडियो के जरीए हम चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले आप हमारे चैनल लोकमतिन्दी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजे आपको बता दें कि LPG गैस सिलेंडरों की कीमतों में 50 रुपए प्रति सिलेंडर की बढ़ोत्री हुई है तेल कमपणियों ने 3 दिसंबर को गैस सिलेंडर के भाव में 50 रुपए का इजाफा किया था मैच 15 दिनों में LPG गैस सिलेंडरों के दाम 100 रुपए बढ़ गए हैं इंडियन आयल की वेब साइट के मताबिक दिल्ली में 14.2 किलो ग्राम LPG गैस सिलेंडर की कीमत बढ़ कर 644 रुपए प्रति सिलेंडर हो गई है पहले इसकी कीमत 594 रुपए प्रति सिलेंडर थी अन्य शहरों की बात करें तो कौलकाता में इसका दाम 670.5 रुपए मुंबई में 644 रुपए और चेन्नाई में 660 रुपए है एक दिसंबर को हुई समिक्षा की अनुसार इन शहरों में सिलेंडर की कीमत करम स 594 रुपए 620.50 रुपए 594 रुपए और 610 रुपए थी दिल्ली में ये 1296 रुपए का हो गया है कुलकाता और मुंबई में ये 55 रुपए बढ़कर 1359.50 रुपए का हो गया है इसके अलावा चेन्नाई में ये 56 रुपए बढ़कर 1410.50 रुपए का हो गया है पहले इन शहरों में इसकी कीमत करम स 1241.50, 1296, 1189.50 रुपए थी इस महिने एक दिसंबर को भी कॉमर्सियल गैस सिलेंडर की कीमत में बढ़ोत रिकी गई थी सिलेंडर के दाम बढ़ने से आम आदमी की जिप पर गहरा असर पढ़ने वाला है इस वीडियो में फिलाल इतना है आप अपने सवाल और सुझाओ हमें कमेंट्स करके बताइए बाकी देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरों की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल लोग मतिन्दी को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो मारे पेज को लाइक और फॉलो कर लिजिए